हर्याना H9PM नुश्यनल में आप सबका स्वागत है आईए आपको कराते हैं खबरोंच खर्खुदर सौनिपत मार्ग पर न्यू इंडस्ट्रियल साइट लॉंच खर्खुदर बे आइमटी में अलग-अलग साइज की इंडस्ट्रियल प्लाट लेने के लिए प्रिधान गुर पित शराब की नश्य में था और अपने भतीजी और एक अन्य के साथ आया था शिकैट पर पुलिस ने मामला दृष कर लिया है विकास का कहना है कि उसका वुपनिया का रहने वाला जीजा नरेश अपने भतीजी वेक अन्य नवीन के साथ उनके घर आये जोनहों ने शराब बीच बचाव कराया पुलिस में विकास की शिकायत पर तिनों के खिलाफ मामला दर्श कर लिया है खरकुदा एस्टेम जोती मित्तल नहीं खरकुदा की उलावरिस्टी से प्रभावित हुए पीपली जटोला मंडोरा कतलोपुर सहित करीब आधा दर्जन से अधिक गाउं का दोरा किया और किसानूं को अस्वाश्चन दिया कि उनकी घर्धावरी करा कर सरकार को भीज जाएगी एस्टेम ने बताय कि पिपली गाउं सहीत कई गाउं का दोरा किया गया औरवरिस्टी से फरस्लेयल नस्ठ हुई है उनकी विशेश घर्धावरी के आदेश दिये गई ह हर एक खेत की मोकी पर पहुँच के रिपोर्ट बनाने के निर्देश है जो पटवारी गिरदावरी करेगा उसे हिदायत दी गई है कि इस मोकी पर गाउं के मुझूद वैक्तियों को बुला कर गिरदावरी करेगा इसके लाव कोई भी पटवारी लापरवाही करता है तो उसके तुरंथ आफ्रिस में शिकायत की जाए ताकि उस पर एक्षिन लिया जा सके ओलावरिस्टी के बाद एस्टीम कारेले पहुँचे किसान पांच मांगे रखी खरकुदय लागे में हुई ओलावरिस्टी के कांट जो फसले खराब हुई हैं उनके किसान सोंबार को बारी-बारी से एस्टीम कारेले में पहुँचते रहे और भरपाई की मांग करते रहे इसी चरण में सामुहिक तोर पर भी किसान भगवान पश्चुरां पार्क में एकत्रुत हुए और वहां से कारेले पहुँचे SDM कारेले प्रांगन के पार्क में बैठ कर SDM मैडम को ग्यापन MLA जयवीर की मौजूदगी में ग्यापन सोबा किसानों की जो मांग थी उनमें बहुत से किसान ऐसे हैं चिन्होंने मेरी फसल मेरा ब्यूरा पोर्टल पर पहले अपलोड नहीं किया था क्योंकि वे अपना गिहूं या सरसो मंडी में नहीं ले जागते थे वे अपनी घर के लिए प्रियोग करते हैं इस तरह से एक, दो या तीन एकर से सम्मधित किसान हजारों हैं अब उनके लिए भी समस्या हैं, इसलिए ऐसे किसानों की मांग को ध्यान में रखते भी, पोर्टल को नए सीरे से खोला जाए ताकि वे अपलाई भी कर सकें और श्यती पूर्ती के लिए भी आविदन दे सकें किसानों का कहने की बरबाद फसल का 50,000 रुपे प्रती एकर मुआवजा मिली, बहुत से किसान ऐसे हैं जिन्नों ने 5 एकर से अधिक जमीन पर खेती की हुई है लेकिन अब सरकार के वल 5 एकर तक ही नुपसान की भरपाई के लिए पोर्टल पर अपलाई कर रही है ऐसे में बाकी जमीन के नुपसान का मुआवजा कैसे मिलेगा इसकी भी सरकार द्वारप प्लानिंग की जाए ताकि जो फसल खराब हुई है उसकी सारी की सारी फसल का मुआवजा मिल सके किसानों ने यह भी मांग रखी है कि बहुत से किसान ऐसे हैं जो पटेदार बटाई या ठेके पर फसल उगाते हैं जो मुआवजा बनता है वह भूमी मालिक को जाता है ऐसी व्यवस्था की जाए कि जिस किसान ने फसल उगाई है उसके खाते में मुआवजा जाए किसानों की मांग है कि पटवारी वे गिर्दावर जब गिर्दावरी करने के लिए खेतों में आते हैं तो वे खेतों में न जाकर किसी के घर में बैट कर या किसी की दुकान पर बैट कर गिर्दावरी की खाना पूर्टी कर लेते हैं जिससे किसान मुआवजा से बंचित रह जाता है। SGM जोती मित्यल ने किसानों को आस्वाशन दिया है कि उनकी मांग उचित माध्यम से सरकार को भेजी जाएगी। उन्होंने किसानों से अपील की है कि वे शती पूर्टी पोर्टल पर अपनी नुकसान का ब्यूरा अप्लोड कर दे। चति पूर्टी पोर्टल जिस से नुकसान पूर्टल पर कर दिया है ौह जितना वी नुकसान हुआ है, उंका आइप्याध नुकसान के पूर्ट्ट tier पर यूजी norm अपन हुआ हो सकता है कोई टेक्निकल इशूस की गज़े से वो रजिस्ट्रेशन नहीं हो पारा पर पॉर्टल ओपन रहेगा सभी किसानों से मेरी अपील भी आप लोगों के माध्यम से शती पूर्थी पॉर्टल पर अपने आपको जरूर रजिस्टर कर लें जित कि सरकार की अभी पांच एकर की आई है इन फूर्ट जोभी इशान नहीं है उसी कि इस साथ सी जिसानों को माधर्शन दे दिया जाएगा बुद्धा इंटनेशनल पॉबिक स्कूल अपन फुली एसे बिल्दिंग सेवनिकर केंपस एक्स्टर क्लास्स फोर विक स्टुदेंट्स, स्पेशली फोकस ओन एंग्लिश स्पिकिंग, B.I.P.S. अब फोर पेरेंट्स, इंडोर स्टेटियम, बॉक्सिंग, रेस्लिंग, कबड़्डी, शूटिंग, बास्केटबल, बैड्मिन्टिन एन लॉन टैनिस एपी गर्ग पब्लिक स्कूल सापला रोड खरखोदा, स्पेशल नर्सरी विंग, बच्चों की जूले, छोटे बच्चों की खेलने की व्यापक व्यवेस्था, आधोनिक स्मार्ट टीवी, केंपिटर लैब, फिजिक्स लैब, बायो लैब, केमिस्टरी लैब, वे हाइट एक लाइटेक लैबरेरी की सुवीधा उपलाप, आड्मिशन और रेजिस्टरेशन ओपर, नर्सरी टुट्वेल्ध, सभी प्रकार के खेलों की सुवीधा, विद्याले में लिफ्ट सुवीधा उपलब्द, वर्ल्ड क्लास लाइबरेरी सुवीधा, आधोनिक प्लास्रू प्रसक्षित, पीचर स्टाफ, हाइटेक सभी लैबरेटरी सुवीधा, चात्राओं के लिए खेलने की उचित सुवीधा, नहीं सिक्षर प्रणाली के तहट सभी हाइटेक सुवीधाई उपलब्द, अपने बच्चों के उजवल भाविश्य के लिए प्रताप स्कूल में दाखिला कराएं, खरकुदा में डॉक्टर सेठी के अमर हस्पताल में अब आधुनिक ओटी का हुआ निर्मान, आप खरकुदा में ही मिलेगी आधुनिक चिकित सा सुवीधाई, आखो की हर तहे के इलाज वा उप्रेशन के लिए नित्र रोग विशेशज्य डॉक्टर प